हेलो। नमस्कार दोस्तों। मेरा नाम है हनी और Study Lover Honey चैनल पर आपका स्वागत है। आज हम बात करेंगे rise and fall of Dupleix. सोलह में पैदा हुए जोसेफ फ्रांसिस डुप्लेक्स, एक धनी किसान जनरल ऑफ टैक्स और इंडीज की कंपनी के महानिदेशक के पुत्र थे। कथित तौर पर अपने पिता के प्रभाव के आधार पर उन्हें 1720 में पौंडीचेरी में एक उच्च पद मिला। पौंडीचेरी में उन्होंने निजी व्यापार से बहुत पैसा कमाया, जिसे तब फ्रांसीसी कंपनी के नौकरों को अनुमति दी गई थी। दिसंबर 1726 में फ्रांसीसी कंपनी के संविधान में भारी बदलाव और उससे उत्पन्न कुछ भ्रमों के कारण उन्हें निलंबित कर दिया गया था। 1730 में डुप्लेक्स ने अपना केस जीत लिया और मुआवजे के रूप में चंद्रनगर के गवर्नर के रूप में नियुक्त किया गया। 1741 में उन्हें भारत में फ्रांसीसी उपनिवेशों के महानिदेशक के रूप में नियुक्त किया गया था। बाद में उन्हें मुगल सम्राट और दक्कन के सूबेदार मुजफ्फर जंग द्वारा नवाब की उपाधि से सम्मानित किया गया। इतिहासकारों के अनुसार डुप्लेक्स में एक व्यापक दृष्टि के साथ राजनीतिक अंतर्दृष्टि होने के अलावा एक प्रशासक, एक राजनयिक और एक नेता के गुण थे। प्रशासक की भूमिका में डुप्लेक्स। 1741 में डुप्लेक्स पौंडीचेरी के गवर्नर जनरल बने। उन्होंने पौंडीचेरी को कई समस्याओं का सामना करते हुए पाया, जैसे मराठा आक्रमण, अकाल, बंजर भूमि और कर्नाटक में अराजक स्थिति। इनके अलावा कंपनी के निदेशकों ने उत्तरी अमेरिका में फ्रांसीसी उपनिवेशों को दी गई प्राथमिकता के कारण फ्रांसीसी ईस्ट इंडिया कंपनी के खर्च में भारी कटौती की मांग की। इसलिए डुप्लेक्स ने अपनी परिषद के विरोध और संतुलित आय और व्यय के साथ साथ अधिकारियों के वेतन में कटौती के बावजूद सार्वजनिक व्यय को कम कर दिया। हालाँकि उन्होंने बस्तियों के किलेबंदी के मामले में निदेशकों की अवज्ञा करने का फैसला किया। उन्होंने पौंडीचेरी की सुरक्षा बढ़ा दी, यहाँ तक अपनी निजी संपत्ति से एक बड़ी राशि भी खर्च की। उन्होंने उपनिवेश के व्यापार को विकसित करने के लिए व्यवहारिक कदम उठाकर पौंडीचेरी को दक्षिण भारत में वाणिज्य का एम्पोरियम बना दिया। बाद में कंपनी के निदेशकों ने निदेशकों के विरोधाभास में भी सही निर्णय लेने के लिए डुप्लेक्स की प्रशंसा की। डुप्लेक्स कूटनीति के मास्टर के रूप में। पहले दो कर्नाटक युद्धों का विश्लेषण डुप्लेक्स की कूटनीति को एक ऐसे नेता के रूप में साबित करता है जिसने भारत की यूरोपीय विजय के मार्ग की कल्पना की थी।
डुप्ले ने कर्नाटक के नवाब का इस्तेमाल अंग्रेज़ों को अपने क्षेत्रों में युद्ध करने से रोकने के लिए किया ताकि पौंडीचेरी में फ्रांसीसी बस्तियों की रक्षा तब तक की जा सके, जब तक कि फ्रांसीसी सेना पर्याप्त ताकत हासिल नहीं कर लेती। बदले में अंग्रेज़ों की हार के बाद नवाब को मद्रास देने का वादा किया गया था। लेकिन डुप्लेक्स ने अपनी कूटनीति का इस्तेमाल करते हुए मद्रास को नवाब को नहीं दिया और यहाँ तक सेंट थोम 1746 में उसे हरा भी दिया। डुप्ले ने इतिहास के उदाहरणों का हवाला देते हुए एडमिरल ला बोर्डोनिस को अंग्रेज़ों से किए गए वादों को तोड़ने के लिए आश्वस्त किया कि कुछ परिस्थितियों में किए गए वादे कभी बाध्यकारी नहीं थे। इसके अलावा, उन्होंने कहा कि चूँकि गवर्नर जनरल की स्थिति नौसेना के कमांडर से बेहतर थी, इसलिए बाद वाले और अंग्रेज़ों के बीच जो समझौता हुआ, वो अल्ट्रा वायस था। इस प्रकार, वह अपने अधीनस्थ को वह करने के लिए मनाने में सक्षम था जो सामान्य शब्दों में अनैतिक माना जाता था, लेकिन किसी के राष्ट्र के लिए सबसे उपयुक्त था। डुप्लेक्स भारतीय शासकों की आंतरिक राजनीति में हस्तक्षेप करने वाला पहला यूरोपीय था। उन्होंने हैदराबाद के लिए मुजफ्फर जंग और कर्नाटक के लिए चंदा साहिब का समर्थन किया और उनके उम्मीदवार सफल हुए और बदले में डुप्लेक्स को बड़ी रियायतें दी। वास्तव में, डुप्लेक्स भारत में सहायक गठबंधन की प्रथा का प्रवर्तक था। उसने सूबेदार की कीमत पर हैदराबाद में एक फ्रांसीसी सेना रखी। डुप्लेक्स भारत में क्यों विफल हुआ? दूसरे कर्नाटक युद्ध में फ्रांसीसी सेना की प्रारंभिक हार और डुप्लेक्स के राजनीतिक निर्णयों के कारण कंपनी द्वारा किए गए भारी लागत के कारण सत्रह में डुप्लेक्स को वापस बुला लिया गया था। कई इतिहासकारों ने निर्देशकों द्वारा डुप्लेक्स को वापस बुलाने को एक बड़ी भूल बताया है। यह अमेरिका के मुद्दों पर फ्रांस और इंग्लैंड के बीच एक समझौते का परिणाम है। हालाँकि, डुप्लेक्स में भी कुछ कमजोरियाँ थीं, जिन्हें संक्षेप में निम्नानुसार रखा जा सकता है। एक डुप्लेक्स एक अति संवेदी स्वभाव से पीड़ित था। वह बहुत लंबे समय तक बहुत अधिक आशा करता था, इस प्रकार गंभीर परिस्थितियों में लाभ खो देता था। दो डुप्लेक्स के साथियों को उसका निरंकुश व्यवहार पसंद नहीं आया और कई मौकों पर इस बात पर उससे झगड़ा किया। तीन डुप्लेक्स कार्रवाई का आदमी नहीं था। उसने एक अभियान की योजना बनाई, अपने लेफ्टिनेंटों को निर्देशित किया, लेकिन लॉरेंस या क्लाइव जैसे युद्ध के मैदान में कभी भी सेना का नेतृत्व नहीं किया। फ्रांसीसी त्रिकोनोपोली सत्रह सौ बावन तिरपन पर कब्जा करने में विफल रहे क्योंकि डुप्लेक्स द्वारा सोची गई योजनाओं को उनके कमांडरों द्वारा कार्रवाई में नहीं बदला जा सका।